तो गाइस आज मैं एक्सप्लेन करूंगा against the God episode 26 को। तो अगर आपको हमारी वीडियो की एक्सप्लेनेशन पसंद आती है तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें यूनचेन को दिखाया जाता है जो लिटिल फेरी को लिया हुआ था और उसके सामने ड्रैगन गॉड बोलता है, यूनचेन अगर तुम लिटिल फेरी के साथ इस टेस्ट को पास करना चाहते हो तो डिफिकल्टीज डबल कर दी जाएंगी, क्या तुम यह टेस्ट देने के लिए तैयार हो? वहां पर यूनचेन हाँ बोल देता है। तो वहां पर ड्रैगन गॉड यूनचेन को बताता है, अगर तुम मेरा विरासत पाना चाहते हो तो तुम्हें मेरा तीन टेस्ट पास करना होगा और उनमें से पहला टेस्ट शुरू किया जाता है। वहां पर ड्रैगन गॉड बोलता है, ठीक है मैं टेस्ट देने के लिए तैयार हूँ। वहां पर जो लिटिल फेरी होती है वो यूनचेन से कहती है, यूनचेन तुम मुझे यहीं छोड़ दो। वहां पर यूनचेन बोलता है, नहीं लिटिल फेरी मैं तुम्हारे साथ ही इस टेस्ट को पास करूंगा। और तभी यूनचेन के चारों तरफ बहुत सारे पत्थर से बने हुए और आग से बने हुए मानव आ जाते हैं जो उस पर अटैक करने लगते हैं। यूनचेन तुरंत अपनी स्वॉर्ड का उपयोग करते हुए उन पत्थर के सोल्जर से फाइट करने लगता है। यूनचेन एक ही अटैक में उन सभी मॉन्स्टर को मार देता है। तभी यूनचेन बोलता है, देखा पहला टेस्ट तो काफी ज्यादा आसान लग रहा था। तभी यूनचेन काफी ज्यादा शौक हो जाते हैं क्योंकि यूनचेन के सामने आठ और पत्थर के सोल्जर आ जाते हैं और वो सारे यूनचेन पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ने लगते हैं। यूनचेन लिटिल फेरी से कहता है, लिटिल फेरी तुम मेरी चिंता मत करो, मैं तुम्हारे साथ ही इस टेस्ट को पास कर लूंगा और तुम मुझे छोड़ने वाली बात पहले छोड़ो। लिटिल फेरी यूनचेन की तरफ देखकर कहती है, यूनचेन तुम आखिर ये मेरे लिए क्यों कर रहे हो? लेकिन यहाँ पर यूनचेन इस बात का कोई भी जवाब नहीं देता और तुरंत उस सभी मॉन्स्टर वाले सोल्जर्स पर टूट पड़ता और थोड़ी देर में उन सभी मॉन्स्टर को उठा उठाकर पटक कर सारे लोग को तोड़ दे रहा था। तभी अचानक से कुछ जो पत्थर के सोल्जर होते हैं वो आसमान में उठते हैं और तुरंत अपनी भाले का उपयोग करते हुए लिटिल फेरी पर अटैक कर देते हैं। यूनचेन इस समय आगे फाइट कर रहा था। यूनचेन तुरंत पीछे मुड़ता और देखता है ये सारे जो पत्थर के मॉन्स्टर है वो तो लिटिल फेरी पर अटैक कर रहे हैं। यह देखकर यूनचेन और भी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और तुरंत काफी स्पीड के साथ सीधे उन मॉन्स्टर के पास जाकर सभी मॉन्स्टर्स को वहीं पर जान से मार देता है। वो सारे पत्थर के सोल्जर एक ही झटके में तबाह हो जाते हैं। यूनचेन फिर से लिटिल फेरी को अपने पास रख लेता है। तभी वहां पर जो जैस्मिन होती है वो तुरंत यूनचेन से बोलती है, यूनचेन तुम लिटिल फेरी को अपने से दूर करो वरना ये तुम्हारी सारी मिस्टिक पावर खींच लेगी। इसकी बॉडी इंटरनल रूप से काफी ज्यादा इंजर्ड है और साथ ही साथ ये अब धीरे धीरे इसकी सारी एनर्जी भी खत्म हो रही है। अगर तुम इसे अपने पास रखते हो तो ये तुम्हारी बॉडी से एनर्जी अवशोषित करती रहेगी। अगर तुम्हारी मिस्टिक पावर यहाँ पर ऐसे वेस्ट हो जाती है तो तुम इस टेस्ट को पास नहीं कर पाओगे और तुम यहीं पर जान से मारे जा सकते हो। मैंने कहा ना कि लिटिल फेरी को छोड़ दो। वहां पर यूनचेन बोलता नहीं, मैं लिटिल फेरी को ऐसे खतरे में नहीं छोड़ सकता।
उसके बाद यूनचेन आसमान में देखता है लिटिल फेरी काफी ज्यादा प्यार से यूनचेन को देख रही थी। जो यूनचेन होता है वो अपनी स्वाड से लिटिल फेरी के साथ ही उन सभी पत्थर के सोल्जर से फाइट करने लगता है। एक भी पत्थर का सोल्जर यूनचेन के सामने टिक नहीं पा रहा था। और इधर हमें दिखाया जाता है तभी अचानक से यूनचेन के पीछे एक तीर आकर लगता है। उसके बाद जो यूनचेन होता है वो तुरंत और भी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और सभी मॉन्स्टर पर अपनी स्वाड से अटैक कर कर सभी को जान से टुकड़े टुकड़े मारते जा रहा था। यूनचेन जितने भी सोल्जर को मार रहा था उतने ही सोल्जर डबल हो जा रहे थे और इनकी आर्मी तो कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी। वहां पर यूनचेन कहता है देखता हूँ कभी तक तुम लोग बचते हो। तभी अचानक से एक अजीब सी मॉन्स्टर की आर्मी प्रकट हो जाती है। इनमें से कुछ लोग तो गोले फेंक रहे थे। यूनचेन मन ही मन सोचता है इन लोगों ने अपनी युद्ध की रणनीति कैसे बदल ली। उसके बाद जो यूनचेन होता है वो तुरंत फिर से मॉन्स्टर की आर्मी में कूद जाता है और सभी पत्थर के सोल्जर को अपनी स्वाड से एक ही हाथ से मार रहा था। उसने एक हाथ में लिटिल फेरी को पकड़ा हुआ था और दूसरे हाथ से सभी मॉन्स्टर को मारे जा रहा था। तभी अचानक से कुछ मॉन्स्टर सीधे यूनचेन के ऊपर आ जाते हैं और तुरंत अपने भाले से ही सीधे लिटिल फेरी और यूनचेन पर अटैक कर देते हैं। इन लोगों ने यह अटैक इतना ज्यादा अचानक किया था कि यूनचेन इन भालों को डॉज नहीं कर सकता था और तुरंत वो सारे अटैक्स अपने ऊपर ही ले लेता है। लिटिल फेरी काफी ज्यादा डर जाती है। यूनचेन कहता है लिटिल फेरी तुम चिंता मत करो। उसके बाद जो यूनचेन होता है वह तुरंत वहीं पर लिटिल फेरी के ऊपर ही लेट जाता है, जिससे वहां पर जितने भी पत्थर के सोल्जर आग के गोले फेंक रहे थे वो सीधे यूनचेन को लग रहे थे। उसने एक भी अटैक लिटिल फेरी को लगने नहीं दिया था। तभी यहाँ पर हमें दिखाया जाता है और भी सोल्जर आ जाते हैं और ये सारे सोल्जर इस बार तीरों से फायर कर रहे थे। वहां पर यूनचेन कहता है यहाँ पर बहुत सारे सोल्जर्स तो नीचे से हमले कर रहे हैं, कुछ लोग तीरों से। तभी दो तीन तीर आकर सीधे यूनचेन को लग जाता है। लिटिल फेरी काफी ज्यादा डर जाती है, पर यूनचेन कहता है तुम डरो मत लिटिल फेरी, और फिर से मॉन्स्टर की आर्मी में टूट पड़ता है। और इधर हमें दिखाया जाता है तीरों की आर्मी जो होती है वो तुरंत अपने तीर को फिर से साथ देती है और वो लोग फिर से अपने तीर कमान को चढ़ाकर सीधे यूनचेन पर अपने तीरों से अटैक कर देते हैं। और यह अटैक काफी ज्यादा भारी मात्रा में था, जिससे यूनचेन के पैर, कंधे और बहुत सारे ऐसे जगह पर तीर आकर लग जाते हैं। लेकिन यूनचेन ने एक भी तीर को लिटिल फेरी को लगने नहीं दिया था। लिटिल फेरी इस नज़ारे को देखकर काफी ज्यादा डर गई थी और तभी हमें दिखाया जाता है जैस्मिन की तरफ जो यूनचेन से कहती है यूनचेन तुम क्या नीचे वाले सोल्जर से फाइट कर रहे हो, सबसे ज्यादा खतरा तो तीर वाले हैं और जो गोले फेंक रहे हैं। पहले तुम उन सोल्जर को खत्म करो जो तीर चला रहे हैं और गोले फेंक रहे हैं, और भावनाओं में बहकर फाइट मत करो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। और वो काफी ज्यादा यूनचेन पर गुस्सा हो रही थी।
जैस्मिन की बातों को सुनने के बाद वहां पर युनचन बोलता है अच्छा ठीक है, और तुरंत वो अपनी फायर फिनिक्स की पावर का यूज करने लगता है। युनचन बोलता है अब मेरी पावर का सामना करो, और तुरंत वहां पर फोनिक्स ब्रेक टेक्निक का यूज कर देता है। आसमान में हमें काफी ज्यादा बड़े फोनिक्स को दिखाया जाता है जो उन सोल्जर पर अटैक करने लगती है जो तीरों से हमला कर रहे थे और गोले बरसा रहे थे। वो फोनिक्स जाकर उन्हीं से टकरा जाता है और वहां पर एक काफी बड़ा ब्लास्ट होता है। इस ब्लास्ट की पावर काफी ज्यादा खतरनाक थी और तुरंत वहां पर वो सारे सोल्जर्स एक ही झटके में मारे जाते हैं। एक भी तीरों वाला सोल्जर नहीं बचता, ना ही गोले फेंकने वाला। और वहां पर जो युनचन होता है वो तुरंत आसमान में उड़ जाता है और कहता है स्टार बर्निंग डीमन लोटस। और अचानक से युनचन की स्वॉर्ड से काफी खतरनाक फायर निकलने लगती है और हमें जमीन के नीचे दिखाया जाता है एक काफी बड़ा अग्नि लोटस प्रकट होता है जो सारे मॉन्स्टर को अपने अंदर खींचने लगता है। वहां पर एक भी पत्थर का सोल्जर्स उसके दायरे से बच नहीं पाता और वहां पर वो बहुत ही बड़ा लोटस का एक फॉर्म ले लेता है और वहां पर युनचन तुरंत उस लोटस को ब्लास्ट कर देता है। इसमें इतनी खतरनाक एनर्जी निकलती है कि वहां पर जितने भी पत्थर के सोल्जर थे वो एक ही झटके में मारे जाते हैं। इस नज़ारे को देखकर युनचन काफी ज्यादा खुश हो जाता है और इस, इस अटैक को करने में युनचन ने लगभग अपनी सारी एनर्जी को खो दिया था। वहां पर जो लिटिल फेरी होती है वो युनचन से कहती है युनचन ठीक हो ना? युनचन कहता है पहले मेरी छोड़ो, पहले तुम बताओ तुम्हें कहीं चोट तो नहीं लगी? वहां पर लिटिल फेरी यह बात सुनकर और भी ज्यादा भावुक हो जाती है। उसके बाद युनचन लिटिल फेरी से कहता है लिटिल फेरी तुम चिंता मत करो, मैं ठीक हूँ और मैं इस टेस्ट को पास कर कर तुम्हारी सारी एनर्जी तुम्हें वापस लौटा दूंगा और मैंने लगभग ये सारे टेस्ट पास ही कर लिए हैं। तभी युनचन काफी ज्यादा शौक हो जाता है और वो अपने सामने देखता है, उसके सामने जितनी बड़ी उसने आर्मी खत्म की थी ना, उससे तीन गुनी बड़ी आर्मी वहां पर आ जाती है जो सारे लोग मिलकर युनचन को घेरे हुए थे। वहां पर लिटिल फेरी कहती है युनचन तुम मुझे छोड़ दो, पहले तुम अपनी जान बचाओ और इस टेस्ट को पास करो। लेकिन युनचन बोलता है लिटिल फेरी तुम मेरी टेंशन मत करो, अच्छा एक बात बताओ तुम्हारा नाम क्या है? मैं थोड़ा सा तुम्हारा नाम जान लूँ तो शायद मेरी एनर्जी वापस आ जाए और मैं इन सभी मॉन्स्टर को उठा कर उठाकर पटक दूँ। लिटिल फेरी बोलती है चू यूचेन। वहां पर युनचेन बोलता है मुझे तुम्हारा नाम बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, इसीलिए मैं तुम्हें हमेशा लिटिल फेरी ही बोलता रहूंगा। ये पता नहीं तुम्हारा किस तरह का नाम है, ये बोलने में उतना मज़ा नहीं आ रहा है। अब मैं इन सभी मॉन्स्टर को दिखाऊंगा कि मेरी पावर क्या है और अब मैंने तुम्हारी नाम जान लिया है और मेरी बॉडी के अंदर और भी ज़्यादा खतरनाक एनर्जी आ गई है। इन सभी मॉन्स्टर को मैं आज सबको जान से मार दूंगा। उसके बाद वहां पर युनचन तुरंत अपनी पावर को समन करने लगता है और वहां पर हमें युनचन की एक काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फोर्स को दिखाई जाती है। और गाइस आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को यहीं पर एंड कर देते हैं। इसका नेक्स्ट एपिसोड जल्दी मैं चैनल पर अपलोड कर रहा हूं, तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, bye bye. Next episode जल्दी हमारे चैनल पर अपलोड कर दिया जाएगा।